प्यारे विद्यार्थियो तो आड़ा आम आदमी ब्रेन अकेडमी दे उते स्वागत है आज दा साड़ा अदे आए रेगा बोली जा पाशा अते वियाकरन जिने बारे अज विचार चर्चा तो आड़ेना पूरन रूप देवेच सांजी करांगे आज देस दे आए देवेच असी बोली जा पाशा ते वियाकरन बारे तो आड़ेना विचार चर्चा सांजे पदर उते करांगे कि बोली दा ते वियाकरन दा आपसी की रेलेशन है ते बोली ते पाशा दा समाज दे नाल ते पाशा दे नाल की सबंद है उस दे दियाइधे वैच त आपने गल जड़ी है पूरा रूप दे विच करन जा रहे हैं ता सब तो पहले गल उचा किल वैजी चाहरा बहुत है तस दीया पारीчव म३ंत तशों मेंıma करन दे तरह हां के दे जेडे बोला रहा हैं किसे लाके दे लोग बोल के जा लेख के अपने विचार एक दूजे नू समझोंदे जा समझदे हान उसनू बोली और ना बोला नू पाशा जा बोली किया जान दा है मनोख अपने मनोपामानू एक दूजे नाल सांजा करन लई जिना चिना दे समूधी वर्तों कर दे उसनू बोली जा पाशा आख देने एक पूरन तो दे उते जी असी गाल करिए ता बोली करके ही जेडा मनोख है ओ जानवरा तो पीन नहें केदे बोली जेह सार्थक शब्दां दा समू है जिना द्वारा मनोख अपने मनोपामा ते विचारानू दूजे आगे परगड करदा है दूजे आगे परगड किस तरीके नल करदा है कई वारी ओ अपने मुहों भी नी बोल बोल दा उस दे फेस इंस्प्रेक्शन तो इसा अनुपता लग जन्दा है कि उस दियां पावनावा की ने कोकि मनोपामा ता सबंद जेडा है असी देख द्रिष्टी तो जा अनभव तो भी लगा सकते हैं विचार जेड़े है एसाड़े अंदर ही हुंदेने जो की समय समय दे उते संचार हुंदे रेंदेने तो इस करके पाशा दा जे असी दर्जा जा दाइरा देखिए ता भुत विशाल है इस पाशा करके अज मनोफ ने नहीं तरक्की किति है कार घुच घुच जारी जेड़े अज पाशा करके पूरन तो रुदे देश विदेश देवे चंतर आस्त्री पद्दर दे उते पाशा करके मनोफ जड़ाए अग्जे दियग्गे वददा जा रहे हैं अपनी गालनों समझे होंदे ले कई वारी सैन्ता जा इशारेयां दी वर्तों भी किती जान दी है पर एना दी वर्तों आम नहीं हो सकती इसलिए पामान उपर गटों ली पाशा दी सब तो सफल साधन मन्या गया है पामान उपर गटों होंदा सब तो सफल साधन पाशा है चाए आसी स्कूली पदर्च बचे पड़ रहे हैं चाए ओ कॉलज पड़ पड़ रहे हैं चाए समाजीक पदर ते विचर रहे हैं ता प्यारे व द्यारतियो पाशा दा सादे नाल इस तरह नरिश्ता है जैस तरह पाशाराही मानदे पामानू लेखके जां बोल के परगट किता आ जानता है। जो असी लिखती रूप दे विच याद किता है उन्हों लिखती पदर दे विच लिखिया। उसे तरह ना लिखती पदर तो जाद करके असी उसनू परगटाया बोल के परगट किता। सबतो पहले है मोखिक, मोखिक पाशा जां बोल चाल दी पाशावी आख्या जान दा है। बोल चाल तो पाव हुन दा है एक दूजे ना बोल के ता सदारन गाल बात दी पाशावी इसनू किया जान दा है। जदो कोई दो व्यक्ती आपस दे विच एक दूजे ना गाल बात कर देने ता उसनू असी बोल चाल दी पाशावी आख्या जिस दी वर्तो पिंडा, शेरा, नगरा, दफ्तरा, हार एक खेतर दे विच हुन दी है। नंबर दो दे उते हैं लिखती पाशा, ता लिखती पाशाणू असी एक होर नाम नाल भी जान दे आ, ता ओ है इसदा साहितिक पाशा, लिखती पाशा दे नाम नाल भी जान ने आ जान दा है। साहितिक पाशा, साहितिक पाशा जा लिखती पाशा दे रूप दे विच इसनू बोल जान दा है। साहितिक पाश्मी बंगाल दे तो उना दी बंगाली उना दी पाशा है। ता जेडा पदर दे उते जिस इंसान जिरा व्यक्ती जित्थे जित्थे विच्चरदा है, उत्थे उत्थो दी ही हो अपनी पाशा दी वर्तो करदा है। ता इसे तरह बंगाल दी बंगाली ता होना सी गाल करांगे बोली दे इतिहास बारे। ता बोली दे जनम दे बारे साड़े कोल बोत ही सारे मात जेड़े या वख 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 विद्वाना दे द्वारा पेश किते गए ने, पर एना मतना दे विचो कोई वी एक मात बोली दी उत्थपती पारे सम पूरन जानकारी नई दिन दा। कई लोग आपनी बोली नू रभी देन मन दे है कि बोली दी उत्थपती जड़ी या परमातमा दी देन है या परमातमा द्वारा उचारन किती गई है पर ए ठीक नहीं क्योंकि जे अजेहा हुंदा ता बच्चा जनम लेंदे ही बोली दे शब्दा दी वर्तो करन लग पर अजेहां नहीं हुंदा कोकि बच्चा जड़ा है ओँजम दे असार बोली दे शब्दा नू जान दा ही नहीं है जिवे जिवे ओपूरन तोरुते समाज विच्छ विच्छ दा फिर ओपूरन तोरुते बोली दी वर्तो करन लग दा पर बच्चा था बोली सि Convention के बोलना बोली नूँ सिखन दी कोशिश करदा ता जिसनु आसी अनु करण वी बोल देया अनु करण नुपा आप नकल रही नकल वी एक कला है जो की पाशादे सिखन वीचे सब तो एहमियत स्थान रख दीए ता बोली देते हासदी गाल करिये आद मनोख जिडा से उसे झेल कोल शिर्फट शिर्फत तो निया से जंगली जानवरां दे विच औरेंदा से जंगली जानवरां ना रहें करके उना दी तरा ओधना दि आवाज्या कडनीया उना दी तरा हावपव समझने शुरू कर दिते सी होली होली जिस तरह ना बूली दा विकास होना शुरू होया ता लिपी बंतर समने आई फेर इस दा मोखिक रूप देवेच उचारन होया फेर अगे शास्त्री रूप देवेच लिखती रूप देवेच इसनु सबाल लंदा जड़ाए परकिरिया अगेवदी ता इसे तरह ना शे इस वी पूर्वख इसा पूर्वख देवेच पाली नी दो आरा जाके ए पूरन तोरूते संस्क्रित पाशा दे अनुकरन राही अगेवदी ता इसे तरह नाल कई विद्वान ए मन देहान की जानवरां ते कुदरती वस्तुवां दिया अवाज़ां दी नकल करन नाल वी बोली होंद वीच आई भिल्कुल गल सही है अनुकरन दे राही ही पाशा जड़ी है अगेवदी कई वद्वान एवी केंदेने की मनोख दे अंदर खुशी दे मोके निकले सुबावक शब्द बोली दा रूप तारन करगे ते कईया दा मत यह है कि जदो मनोख काम करके पूरी तरह नाल ठक जन्दा सी ता उस दे मोह निकले हाई ओफ शब्द वी बोली दा रूप तार गे सो असी कह सक देया कि सारे मत ने मिलके ही बोली दी उत्पती वीच हीसा पाया जिने वेच मनोख दा उना ही एमियत स्थान है जिना की बाकी समाज वेच विच्चर दे होए मनोखान दा है इसे तरह नाल एक दूजे दे विचार तारा एक दूजे दे अनभव दी परकिरिया दे नाल बोली जेडिये विक्सित होई ते अगे परफुलित रूप दे वेच आज साधे तक पोंची अगे पंजाबी बोली के दे पंजाबी बोली दे विकास बारे विदवाना दे मातपेद हन हर किर्थ सिंग दे अनुसार पार्ती आरिया पाशा दा सबतो पुराना वैदिक पाशा नो सविकार किता जन्द है पाव ये वेदा वाली पाशा वेदा दी पाशा पंजाब विच आके वसे आरिया लोग ही बोल दे सान। पाशा पंजाब विच आरियन तो आई आरियन सब्हेतातों जित्तों इस दा विकास जेडा सी पूरन रूप दे विच अग्गे वदेया। इस तरह नल पार्तिक विशाल देश है पार्त दे विच बहुत सारिया पाशामा बुलिया जन्दियान है। पार्त पिंतामा वाला देश है, हार तरह दी पिंता इंदे अंदर देखनू मिल दी है, उते ही पशामा देविच भी पिंता देखनू मिल दी है, जिना विचो बाई पशामा नू सविदान दे अनुसार मानता प्रापत है, कि हार एक खेतर देविच ओ पूरन तोरुते इना पाशादी वर्तो करद है जिस तरह सब्तों पहला दर्जाए संस्कृत हिंदी, पंजाबी, उर्दू, बंगला, गुजराती, कश्मीरी, कंणर, मले आलम, मराथी, उडिया, तामेल, तेलगू, सिंदी, असामी, नेपाली, कोकनी, मनीपूरी, बोडू, डोगरी, मैंथली, ते संथाली, ता ए साधे कुल-कुल मिलाके बाई पशावा ने जिनानु सविदान दे अनुसार मानता प्रापत है, ता ए पूरन तोर उते पदर दे उते राज पशावा दे नाम नल जानिया जानिया ने, वो नसी गाल करांगे पाशा दे रूप, ता पाशा दा सब तो पहला रूप जेडा है, मात पाशा है, के दे जेडी पाशा, बच्चा अपने करिवार तो सिखदा है, जा अपने मात तो सिखदा है, कर दे आले दो आले तो सिखदा है, उस दी सब तो first language को हाँ दी है, जिसनों mother tongue बोल या जन्द अंगरेजी जिज पंजाबिच बोल दे है, मात पाशा नमबर दो ते है राज पाशा राज पाशा तो पाव है किसे प्रांथ जा इलाके दी पाशा नू राज पाशा दा दर्जा दिता जन्दा है और प्रांथ तो पाव है जिदा महारास्टरा लग हो गया पंजाब लग हो गया हरे आना हो गया कश्मीर हो गया तैना इलाक उसे तरह नाल महाराश्टराच मराथी है तो वो राज पाशा द दर्जहा रख दिये मजदी पाशा पंजाबी ते गुजुरात दिये में करते दे गुजुरात दिये मौ 5000 दिये मारा थी J-3 पाशा द द पाशा जिवें की पार्त दी राश्ट्री पाशा हुंदी है, ओ है साड़ी हिंदी, साड़े देश दी अनेकता विच एकता दा परमान है, राश्ट्री पाशा दा दर्जा हिंदी पाशा नू दिता गया है, इसे करके राश्ट्री गीत, राश्ट्री गायन, ता ए साड़े हिंदी द वेची सविधान विजड़ा है पूरण तोरोगते हैं, उसे तरह नार हिंदी देवे Cake Game वेची वीचार चर्छा करते हैं, राश्ठरी के इंदर वल्लो उचारन कीत्ती जांदी हैं, मंतरी मंडल विच कीत्ती जांदी हैं तो इसकारके राश्ठरी पाशाथ हिंदी नों प्रा अज अंग्रेजी करके पूरन तोरूते पंजाब दे वेच पार्त दा कोई वी ऐसा फिलानी जित्थे अंग्रेजी दा बोल बाला नहीं है। नंबर अग्रेज अज अंग्रेज पांज साहितिक पाशा जा टकसाली पाशा जिनू केंदे हैं। इन ही हुंदा है। पाशा दे रूप नू असी तकसाली पाशा जा सहितिक पाशा दा दरजा दिनने हैं। पाशा दे विच्चों तकसाली पाशा दा दरजा प्रापत होया है। पाशा नो मांजी स्वारी होई पाशा है कोकि इस दा हूब हूँ रूप जेडा शुद रूप तकसाली पाशा दे नाल मेल खांदा है। ता एसी पंजाबी पाशा दे अगो रूपा बारे वखवख वनगियां बारे जानकारी उस तो अगे ऐसा डेकोल गुप्त पाशा जिसनों आसी कोड लेंग्वेज आख दे हैं। कोड लेंग्वेज दे वर्तों कदो कितनी जान दी है विद्यार्थियों। आम तोर दे होते हैं जिन्हों आसी प्राइवेसी भी बोली देने हैं। जेड़ी की खास तोड़ दे उते उदो ही बुली जान दी, कोड लेंग्वेज के आ जान दा है, एंधी वर्तों हों दी जेड़ा किसे दूसरे नो ना पता लगे, को गुप्त तोड़ दे उते, गुप्त रूप दे विच कुछ कोड रखके, जा कुछ चेन रखके, जा कुछ इस शारे जा सैनत दे रही, ए पाशा जड़ी है, उसे इंसान नो पता चल सकती है, जेड़ा इस दे सीकरट नो जान दा होएगा, ता इस पाशा नो खास वर्ग दे लोग अपने किते दे नाल सबंदित, विशेश कोड दिता जान दा है, उसनो गुप्त पाशा केंदे ने, जिदा फोजी होगे, फोजीआ दे विच लोग गुप्त कोड, जा इस तरह नाल सिक तरम दे विच नियांगसिंग, सिक तरम दे विच निहंगा दे दौरा विजेड़े ने, कोड लेंगवेस बल बोली जान दी सी, ते आर्मी फोर्स दे विच भी फोजीआ दौरा ये सिर्फ ओही समझ पांदा है जो कि इना दी ट्रेनिंग दे अकोडिंग जा इना दे बूला दे अकोडिंग ओना दे पक रूप दे विच हुन दे है एथो पूरा तोर ते पता चल जन्दा सी कि कोण अपना है ते कोण पराया ता एक कोड लेंग्वेज जेडी है कि सीकर ले अक्षा दे विच्छ आया ग्रैमर तो ग्रामर दे विच्छ आया ता व्याकरन जेडा मूल रूप विच संस्क्रिट पाशा दा शब्द है जिस्दा अर्थ विश लेशन करना तो पावंद थैं एनैंसिंस करना पूरान तोरूत ते विश लेशन जिदे जिन्दे च निजम ते पूरी दी तरह तरतीब बार निजम दा ते आन ते ख्याल रख्या जन्द है जिसनों अंग्रेजी चैसी ग्रामर आख दे हाँ तग ग्रामर दी सब्तो पेली रवाइद जेड़ी 1913 दे वेच वीलियम कैरी द्वारा किती गई सी वीलियम कैरी ता इसे तरह ना शेवी सदी इसा पूर्वक ग्रामर दे वेच सब्तो पेला जेड़ा ग्रंथ लिख्या गया सी अस्ठा अध्याए अस्ठा अध्याए जोकी संस्कृत पाशा दे वेच लिख्या मिल गया पाली नी रिशी दे द्वारा लिख्या मिल गया जिना ने पूर्वक ग्रामर दे वेच एक सूत्रा दे वेच लिख्या अध्याजार सूत्रा दे वेच तकरीबने इस दे सूत्र जेड़े प्रापत होंदे ने उस्तो बाद फेर पूरं तोर उते तीजे नमबर ते जड़ी व्याकरन दा नाम होंदे उदे वेच जान न्यूटन ने अपनी एक खोज किती जान न्यूटन द्वारा व्याकरन जेड़ी सी तीजे पदर दे उते जड़ी दर्ज प्रापत होंदी है आधुनिक जुग दे दुरान वीलियम कैरी ते आध जुग दे दुरान अस्ता दे आए पालीनी रिशी द्वारा ते आधुनिक जुग दे अंत्राल जान न्यूटन द्वारा व्याकरन दी रवाईत जेड़ी सी अग्ये वदी व्याकरन दा सरूप ता प्यारे विद्यार्थियों पाशा दे वक वक आंग हान जिवें तुनिया, शबत, वाक, अर्थ एना पिछे कुझ निजम काम कर देने पाशा दे वर तारेस बंदी प्रापत हुन दे हान एना सारे निजमा दा वर्गी करन किता जन्दा है निजमा दे जहे सुरूप तो ही व्याकरन दा सुरूप बंदा है वर्गी करन तो पावा स्कलासीफ केशन किता जन्दा है वकरे वकरे अदे आये दे वेच वकरे वकरे निजमा बारे बोध किता जन्दा है जिस दे विच व्याकरंदा सुरूप निखड के जड़ा समने होंदा है। जिस दे विच व्याकरंदा सुरूप निखड के जड़ा समने होंदा है। जिस दे विच व्याकरंदा सुरूप निखड के जड़ा समने होंदा है। जिस दे विच व्याकरंदा सुरूप निखड के जड़ा समने होंदा है। जिस दे विच व्याकरंदा मंतव। व्याकरंदा उदेश की है। व्याकरंदा उदेश सरासल सिर्फ इतक नहीं है। जिस दे विच व्याकरंदा सुरूप निखड के जड़ा समने होंदा है। किसे वी गालनों समझान करन समय ओख्याई दी ओख्याई नहीं होंदी। ओख्याई नहीं होंदी। उदा कारण एही है क्योंकि व्याकरंदे प्रती पूरी तरणाल जान कर हो जड़ाने। ते उन्हादा परभावशाली रूप जड़ाई उन्हादे जीवन दे वेच मियारी हो जड़ाई। अगेए ऐसा डिकोल व्याकरंदे अंग। ता व्याकरंदे पाग की ने। केदे व्याकरंदे जड़ी है पाशा दे वरतारे दी व्याक्या है। वर्तारे तो पाव है पाशा नू बोलन, पाशा नू लिखन, पाशा दे उचारन, पाशा दे साई रूप दी व्याक्या जेड़ी है उन्दा ब्योरा जेड़ा व्याकरन कहुंदा है इसलिए पाशा दे वखवख अंगा दे अधिया नूवी व्याकरन कहा जन्दा है अंग तो पावा वखरे वखरे पाट्स जेड़े दिते ने जिना दा पूरी तरह न खोल के वर्नन किता गया है कि केड़े पाट्स दे विच किस तरह न लिंदी वर्तों किती गई है नू अप किस तरह न वर्तों कर सकते है उस दे निजम बनाएगे ने उसनू असी व्याकरन आख दे है ता व्याकरन दा सब तो पहला नियम है तुनिया तुनिया दी व्याकरन जिन्दे चहोवे उसनू बोल दे तुनि बोद जा वर्न बोद इस तरह ना नमबर दो ते है शब्दा दी व्याक्या जिसनु असी बोल देयां शब्द बोध जिदा तुनी दी व्याक्या तुनी बोध जिसनु अंगरेजी दे वेचे असी बोल देयां फोनेटिक्स ते फोनोलोजी शब्दां दी व्याक्या मोर्फोलोजी फिर शब्दां दे अर्थां दे पक्खो व्याक्या उपपागा दे विच भी वन्डेया होया है जिना बारे असी अगले अद्याईआन दे विच तो आझाल विच आरचर चसा जी करांगे सब्झोपे लिए वर्नभोद वर्नभोद दे विच की पूर्मद है ते इन दे विच तुनि वयोंट दा विसानु पूरण तोर्ते पता चल दा Manhattan तुनि वयांटव पावंद है किस तरह नाल तुनि दी तर्तीप वार तुनि दी वर्तों किती जायेगी खंडी ते या खंडी तुनि आ एस तरह नाल सानु सवर्ते व्यंजन एना दा जड़ा बोद है उसा अनुकूरन तोरू ते इस दे विचो ही प्रापत हुनदा है नमबर दो दो ते सड़े कोल शब्द बोद शब्द बोद दे विच की है शब्द बोद चे शब्दा दिया किसमा शब्दान या श्रेनिया, शब्द रूपांतरन, शब्द वंड दा ग्यान जड़ाए करवाया जन्द है, शब्द वंड ते शब्द श्रेनिया, तैंदे विच उत्पन शब्द, इसे तरह नाल समासी शब्द, शब्द श्रेनिया, इना दा बोध जड़ा है पूरण रूप जबत नाम शबत बोध नमबर तेन ते या वाक बोध वाक बोध जिड़ा पाग है जिस दे बीच पूरन तोरूते वाका दी बनतर वाक वंड ते वाक वतंदरा अते विश्राम चिनादा ग्यान करवाया जन्दा है ता वाक बोध दीवेच वाक दियां वक्रियां वक्रियां किसमा सदारन वाक, मिश्रत वात, संजुक्त वाक अगे आजन्द साढ़े कोल अर्थ बोद दे विच की है इस पाग दे विच शब्दां दे अर्थ पक्खो अदियान किता जान दा पाव सब तो पहले तुनी पर गट हुन दी है असे सब जान दे है कि सब तो पहले तुनी तुनी तो बने शबत, शबत तो बने वाग, वाग तो बने अर्थ, तवाकां दे टे शब्दाना दे अर्थां दे वी आख्या जड़ी किती जेंदे, उसनों अर्थ बोद बोल दे या अर्थ बोध दे वेचा जन्दे साणिकोल शब्द जोड, मुहावरे, विरोधी शबद, बो ते शबदा दी था एक शबद, बो आर्थिक शबद, समान आर्थक शबद, ता एन्ना दा ज्यान जेड़ा सानू अर्थ बोध दी सश्रेनी विचों प्रापत हुंदा है याद रखन जो गलना केदे वियाकरन जेड़ा एपाशान शुद ते मियारी रूप परदान करते है सही ते गल्त दी पशान जेड़े या लिखती रूप दे रही ते मोखिक रूप दे रही कर सकते हैं नमबर दो ते है पाशा विद्वान्ना ने पाशान शुद ते मियारी रूप परदान करन लई व्याकरं बनाई है केदे उना दे निजमा दे ते नेमा दे समून व्याकरं आख देने नमबर तेन पाशान शुद रूप विच बोलन ते लिखन देले व्याकरं दे नेम ही सहाई हुन दे हान रूल रेगुलेशन दे अदार दे उते ही व्याकरं दे साई पर्ख किती जन दी है नमबर चार व्याकरं दे चार अंग मने गयने अक्खर जावर्न बोद शब्द बोद वाक बोद ते अर्थ बोद जिना बारे यासी तानू मोटी जी जानकारी जेडिये दे दिती है होना सी गाल करांगे अगे तो एड़नाल पूरन तोरुते ता उसतो पहला जेडे विद्यार थी एना कोर्सिस दे नाल जुडना चौंदेने ओ हेठा दित्ते गे नमबराओं ते संपर्क कर सक देने जल्दी तो जल्दी पूरान तोरुते अपना समा जाया नाग वोंदे होए पूरी तरह नाल आम आदमी ब्रेन अकेड्मी नाल जुडना ना पुलना ता इसे तरह नाल होना सी गाल करांगे बहु विकलपी प्रशन जेडे की दस प्रशन जेडे है एनना टोपिक्स दे की किहा जंदा है ताहां जी विद्यार्थियों पूरी तरह ना त्यार हो जो प्रश्णा दे उत्तर नू समझन लई ते उना दे उत्तर देन वास्ते ता इस कोशन दा सही अंसर की आवेगा ता इस दा अंसर आएगा पाशा जा बोली असी एक दूजे नू समझन वास्ते जिस चीज दी वर्तो कर देया उना बोला नू किस लाके दे बोल जा लेख के अपने विचार परगड कर देया ता उसनू असी पाशा जा बोली आख देया साड़ा दूजा कोश्ण है लेख के परगड़ाई गई पाशा नू किहा जान्दा है साड़े कोल चार वी कल्प दिते गएने एना चारा वी कल्पाँ विचों साई वी कल्प केड़ा होवेगा लेख के परगड़ाई गई पाशा नू की किहा जान्दा है ताया इस दा बिल्कुल असान अंसर लेखके प्रगटाई गई पाशा नो असी लिखती पाशा जां साहित तक पाशा भी आख दे हाँ जो इस दा राइट अंसर है अगे कोशन नंबर तेन ऐसा डेकोल कई लोग अपनी बोली नू की समझ दे हन ता इस कोशन दा राइट अंसर की होवेगा ता इस कोशन दा राइट अंसर की होवेगा ता इस कोशन दा राइट अंसर जो की असी उन्हें भी करके आएँ रभी देन ता बहुत सरे लोकां सुछ से ये मनना है कि ये परमातमा देन है, परमातमा द्वारा बनाई गई है, कुछ भी द्वान दे विचार ने, Quesht No.4 जे पंजाबी पाशादी ती है ता वैदिक आरिया पाशादी की है जे पंजाबी पाशादी ती है ते वैदिक आरिया पाशादी की है मा, पुतरी, दादी, जा, पैन ता इस दा राइट आंसर केड़ा होएगा Very important question है For the exam The most important question कोई की पेपर देवे चांदी सबावना है इस दी ता मा है जिनु जन्नी भी लिखिया आज सकता है आरियन पाशा दी यहे जन्नी है मा है कोई की पंजाबी पाशा जेड़ी है आरियन सबेता तो आरियन वैदिक आरियन लोका तो आई है पज़मा कोश्चन है बच्चा अपनी मा तो केडी पाशा सिखदा है साडेकोल चार विकल्प दित्ते गएने सई विकल्प केड़ा होएगा एक कोशन ऐनना कुछ जादा मशूर है बहुत वार पेपर देवे चावी चुका हुए है कि बच्चा अपनी मा तो केडी पाशा सिखदा है ता इस दा सही अंसर है मात पाशा मदर टंग जे हो अंग्रेज़ान दे विच पैदा होया है तो उना दी मात पाशा अंग्रेजी है जे उस दे कारप हिंदी बोली जान दी तो उस दी मात पाशा हिंदी होएगी जे और आपने करे बंगाल बंगाली बोल देता हो ना दि मात पाशा बंगाली होएगी ता फॉस्ट लेंग्वेज जेड़ी है, ओ साड़ी मात पाशा ही हों दी है second language जेड़ी होन से कूली पदर दे उते तेन लेंग्वेज पढ़ाई या जान दियां बच्चे नू first, second, third ता कई बच्चे ना medium जे पंजाबी है तो होना दी first language है पंजाबी ता मातपाशा पंजाबी है ता मातपाशा पंजाबी मताबक होना दी first language पंजाबी second language हिंदी ते third language जेड़ी करवाई जान दी है अंगरेजी इस तो इलावा जेड़े बच्चे फोर्गेल लेंग्वेज से सिख देने जिवें फ्रेंच होगी आस्टानियन होगी होड़ी बहुत सारियां पशामा ता इसे तारा उर्दू है फार्सी है ता एवी जेड़ियां पुरानी समेदियां सारियां पशामा ने जिनादा आजवी पूरन तो रूते परिपक रूप देखनू मिलदा है कोशन नमबर छे व्याकरन मूल रूप विच किस पाशादा शब्द है व्याकरन जेड़ा है मूल रूप विच किस पाशादा शब्द है साडेकोल चार विकल्प दिते गेने एना चारा विकल्पां विचो सई विकल्प केड़ा होवेगा ता इस दा राइट अंसर है संस्क संस्क्रीट पाशाद कोशन साथ नमबर आट, वर्न बोध ते वाख बोध की हन? साड़े कोल विकल्प दिते गए ने इनना विकल्पा विचो साई विकल्प केडा है तो है व्याकरन्दे अंग, व्याकरन्दे पाटने है जिना नू चार पाग गांदे विच वंडे आ गया है कोशन नमबर नो, व्याकरन दे किन्ने अंग हन? इस कोशन दा राइट अंसर है, चार, जिना विच्च सबतो पहला है तुनी, दूसरा है शबद, तीसरा है वाक, देचोथा है अर्थ, एनू पूरी तरह तर्तीब बार में लिखिया है, कई वार कई बचे तर्तीब बार देवेच अर्थ नू दू तीजे नमबर रख देया, ते वाक नू लास्ट ते रख देया, गलत है, कई वार पेपर जे कोशन दा भी पुछया जन्द है, कि व्याकरन दे पागानू तर्तीब बार रूप विच दसो, तर्तीब बार जेड़ा कोंटीन्यू जेड़ा ए, इस दा सही रूप है, जेड़ा में तनू दसे है, लास्ट कोशन आओ, वाक वट अंदरा ते विश्राम चिनादा ग्यान, व्याकरन दे केडे पाग विच कराया जन्दा है, सारे कोल चार विकल्प दिते गेने, न चारा विकल्प पांचो सही वि कल्प केड़ा होवेगा, एन चारा विचो सही विकल्प वाक बोध होएगा, कोकि वाक वट अंदरा ते विश्राम चिनादा जेड़ा बोध है, ओ सानू पूरन तोरू ते वाक बोध सैनेटिक्स दे विचो ही करवाया जन्दा है, ता एसी प्यारे विद्यार थियो, आज तो अडे रूबरू, लेक्चर तीसरा, जिस दे विचासी तो अडे नाल, पाशा ते वियाकरन बारे विचारचा सांजे किते, हेठा कोमेंट्स दे राही सानू जरूर दसो, ए वीडियो किस तरह दी लगगी, ते वत वदो ना विद्यार्थियां तक शेयर अप जरूर करो इसे तरह नाल, आम आदमी, ब्रेन अकेडमी ते जुड़ना ना पुलना, पूरे समय दे नाल, समय सार नीद अकोर्डिंग, हर तरह दे डौट्स जेड़े हैं तो अडे कलियर किते जानगे, एना शब्दा दे नाल, तै दिलों तानवाद